हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल examzest में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि IBPS CLERK का जो एग्ज़ाम अभी हाल ही में समाप्त हुआ है, उसकी जो vacancy है वो इंक्रीज़ कर दी गई है। कितनी vacancy इंक्रीज़ हुई है वो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। और इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊँगा कि जो क्लर्क का जो Result है उसकी डेट आपकी क्या रह सकती है। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा बैंकिंग बोर्ड की पल पल अपडेट के लिए। और वहीं मैं अगर बात करूं तो SBI clerk, RBI assistant, RRB, यानी अभी फ्यूचर में भी कुछ vacancy नोटिफिकेशन आपको देखने के लिए मिल सकते हैं bank से रिगार्डिंग। तो इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ इतना ही बताना चाहता हूं कि जो IBPS CLERK है, पीएनबी ने उसके अंदर 950 vacancy अपनी ऐड की है और अभी इंडियन bank जो है उसने भी अपनी vacancy जो है नोट रिपोर्टेड की है। नोट रिपोर्टेड का मतलब है कि उन्होंने अभी अपनी vacancy को ओपन नहीं किया है, बताया नहीं है IBPS को कि हम इतनी vacancy आपसे लेंगे, क्योंकि IBPS जो है वो बोर्ड है एक, वो एग्ज़ाम कंडक्ट करा के बच्चे सेलेक्ट करके बैंकों को देता है। तो अभी IBPS तक उनकी इन्फॉर्मेशन नहीं आई है कि कितने बच्चे हमें IBPS से चाहिए, तो इसलिए वहाँ पर नोट रिपोर्टेड लिखा हुआ है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ IBPS PO की, तो IBPS PO में भी vacancy इंक्रीज़ हुई है और क्लर्क में भी vacancy इंक्रीज़ हुई है। तो इसका आपकी कट ऑफ पर जाहिर सी बात है असर तो होगा ही, क्योंकि जब vacancy ज़्यादा होती है तो कट ऑफ जो है वो एक नॉर्मल वे में जाती है, यानी कि ज़्यादा हाई कट ऑफ नहीं जाती। लेकिन अगर आपकी vacancy कम हो, हज़ार, दो हज़ार, पंद्रह सौ, तो आपकी vacancy के आधार पर ही आपकी जो कट ऑफ है वो हाई चली जाती है। तो लगभग आप देख सकते हैं कि क्लर्क की vacancy आपकी 8000 प्लस तक हो चुकी हैं। आगे भी उम्मीद है कि बढ़ने के चांसेस हैं, तो 9000 तक आपको ये जो vacancy है क्लर्क के लिए देखने के लिए मिल सकती हैं। और वहीं अगर मैं बात करूं IBPS PO और IBPS CLERK के Result के बारे में, तो IBPS PO का Result आपको आज या कल में कभी भी आप मतलब देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन अगर मैं बात करता हूं IBPS CLERK के Result के बारे में, तो वो आपको इस वीक के अंदर देखने के लिए नहीं मिलेगा, वो आपको इकतीस एक दो को ही देखने के लिए मिलेगा। हो सकता है आपको न्यू ईयर वाले दिन भी IBPS CLERK का जो Result है वो देखने के लिए मिल सकता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को like, share, subscribe and comment करना ना भूलें। Thank you.